हेलो फ्रेंस वेलकम बैक टू मैं चानल फ्रेंस आज में वाल पेंटिंग बनाने वाली हूं यह जो टाइगर आप देख रहे हो यह मैं दिवार पे बना रही हूं अभी एक्रिलिक पेंट से और स्टेप बाइ स्टेप कैसे क्या करना है सुरुआत से मैं बताती हूं और आप देखो और देखके आप ट्राइकरो पहले दिवार में मैंने वाल पुट्टी लगाया था उसके बाद प्राइमर लगाया और फिर मैंने जो आउटलाइन है टाइगर की वह मैंने फ्री हैं ड्रॉ किया है आप चाहो तो ग्रीट कर सकते हो और जहां जहां पर देखो ब्लैक स्ट्राइक्स हैं वो सभी बना लेते हैं कर देखो बना लेते हैं कर देखो बना लेते हैं कि यह टाइगर एक केव में बैठा हुआ है इसलिए मैं केव के लिए यह बैक्राउन थोड़ा सा केव का जो कलर है मतलब मैंने ट्राइ किया है के बनाने की ब्राउन के साथ ब्लैक और थोड़ा सा वाइट मिक्स करके तो और थोड़ा सा येलो मिक्स करके मैंने कलर बनाया है और यह बैक्राउन पुड़ा बनाने के बाद आपको बनाना है जो बाकी का कलर है येलो अब येलो के साथ तो आपको पहले जाए जब डार्क स्पोट जहां पर ज्यादा है वहाँ पर मैंने थोड़ा सा उसमें ब्राउन मिक्स किया है येलो के साथ और फेस में आपको काफी जाए जो बाल एस नजर आते है तो आपको पहले डार्क सेट करना पड़ता है उसके बाद जब हैस है जो न साथ जाए जो फीछ गडिखता है जैसे की नोस वाला जी जो पार्ट है ये पार्ट थोर सा लाइट जीकता है और इसके उपर जो हैस जो बिल्कुल ब्राउन का लर का होता है तो इस लिए नाक को मैंने थोर सा लाइट रखाए फिर पूरे बॉड़ी को ये येलो और थोड़ा सा ब्राउन मिक्स करके बागी का जो कलर है बॉड़ी का वह हम बना लेते हैं उसके बाद आता है डीटेलिंग का काम दोस्तों ये टाइगर बनाने में मुझे तीन या चार दिन लग गया ज्यादा तर मैं रात को ही काम करती ये पाला पेंटिंग टाइगर मेरा हमेशा से एक इंस्पिरेशन रहा है क्योंकि टाइगर का जो सिकार करने का जो तरीका होता है जो उनका लक्स होता है जो एक ही चीज पर ठीकी होती है तब ही वो असलिये में सिकार कर पाते है तो इस वज़े से टाइगर मुझे हमेशा स से पसंद है और जब मैं यह पेंटिंग कर रही थी मुझे बहुत ही ज्यादा खुशी हो रही थी और कंप्लीट करने के बाद जो मुझे खुशी मिली वह मैं एक्स्प्रेस नहीं कर सकती एक साटिस्फेक्शन मिलता है मुझे टाइगर बनाने के बाद मैं फिर से से केंड़ेर दे एह हुत कि बहुत है तो पहले आपको थोड़ा डार्क से देना पड़ता है उसके बाद आप वाइट डो कड़र जो है लाइट जो भी आप हियाज लॉश्त करना चाते हो तो आपको डार्क देना पड़ते हैं उसके उपडर आपको लाइट से देना पड़ते हैं कि पहले और हीस के लिए बहुत ही पथले के इस्तेरा together कर जैसे कि यह मूँ बाला जो पोर्शन है यहां पे वाइट के साथ मैंने थोड़ा सा ब्लैक मिक्स करके ग्रे वाला कलर बनाया है क्योंकि आप पहले ही वाइट कर दोगे तो फिर इसके उपर जो वाइट हेर से वह निकल के आएगा नहीं इसलिए मैंने पहले ग्रे किया है कलर आइज को जड़ा ध्यान से देखना क्योंकि आइज ही मेन होता है जब कोई भी रियलिस्टिक काम करते हों आख मुझे बहुत पसंदे बनाना तो यह आख का जो कलर है यह मैंने येलो के साथ ना लेमन येलो और येलो के साथ मैंने थोड़ा सा वाइट मिक्स किया है अंदर पॉर्शन ओर थोड़ा सा डारक सेट करना है फ्यूंतलब थोड़ा और ब्लैक मिलाना है उसके बात ब्लैक मिला प्लेक मिलूर होता हूं तो सहाई मुझा करने में बहुत मज़ा देढ़े तो फुर बनलब कोई बात ही नहीं विल्कुल Lewis Rings लगे का यह ठ्राय करके देखो और mixing बहुत इंपोर्टेंट हो चाह FOR कोई भी color हो, painting or sketching, would have a mixing ուम हो. mixing बहुत इंपोर्टेंट है तो हमेसा mixing पिश्चिंग on देना है. और यह देखो हेयर से चोटे-चोटे हेयरस आपको बहुत ही पतले वाला ब्रास लेना है और क्यूंकि देखो पीछे वाला जो जो कलर है वह थोड़ा से लाइठ है इसके उपर ब्रावन कलर का मैं ने हेयरस किया है चोटे-छोटे यह करने में बहुत मजा अता है मुझे सोता है ना बहुत ही खुशी मिलती है दोस्तों यह मेरा पहला एक्रिलिक पेंटिंग है जो मैं अपने चैनल में डाल रही हूं और मैं बहुत ही अगर अच्छा लगे तो प्लीज पर जरूर बताए आपको कैसा लगा और प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए क्योंकि आप लोग मुझे सपोर्ट करोगे तो फिर मुझे इंस्पिरेशन तो और मिलेगी नहीं ऐसे इंस्पिरेशन तो है मेरा टाइगर बट है ना तो आप लोग अगर मुझे सपोर्ट करोगे तो मुझे और चाहता खुशी मिलेगी और चाहता नहीं नहीं वीडियोस में डालते रहूंगी झालते तो है और चाहता झालते खागे खाहता झालते रहूंगे सब्साट करोगे। तो जहां पर थोड़ा लाइट टोन हैं लाइट हेयर्स हैं जहां पर वाइट हेयर्स हैं जैसे कि आइब्राउस में और मुह पर फेस के चारो तरफ थोड़ा तरह वाइट हेयर्स आपको दीखने को मिलेगा तो वह भी मैंने बहुत बारी की से बनाने की कोशिश की है क्योंकि दीवार है तो थोड़ा सा मतलब राफ है इस वज़े से उतना अच्छे से नहीं बना मुझे लगा कि मतलब यह अगर मैं कैनवस पर बनाती अच्छा हता बट यह चैलेंजिंग था मेरे लिए क्योंकि मैंने दीवार पर कभी ऐसे पैंटिंग नहीं की अच्छे से नहीं झाल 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 इस टाइगर को मैं एक 3D लुक देने के लिए मैंने एक फ्रेम बनाया है ब्लैक पेंट से पूरे टाइगर को फ्रेम बनाया है और इसका जो पैर है यह मैंने फ्रेम के बाहर डाला है और उसका सेड़ो भी बनाया है वह अब बाद में फोटो देख सकते हो मैंने किस तरह से थोड़ा सा 3D एफिक देने की कोशिश की है आई होप आप सब को यह अच्छा लगा होगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए बाइबाइ टेक केर अ झाल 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 झाल